हेलो एवरीवन, आजकल इंस्टाग्राम पे एक केक वायरल हो रहा है जो कि बड़ा ही स्वादिष्ट बनकर तैयार होता है। इसमें किसी भी प्रकार का क्रीम, मक्खन, बटर नहीं डाला जाता है और अंडा भी नहीं डाला जाता है और ये बिल्कुल ही सॉफ्ट सा बनकर तैयार होता है। तो आप हमारे वीडियो में बने रहिएगा और मैं दो तरीके से आपको वीडियो बनाना सिखाऊँगी। एक तो इंस्टाग्राम का वायरल केक और एक इंस्टेंट केक जो कि बिना गैस जलाए हुए आप बना सकते हैं और बिल्कुल घर के ही सामानों से आप दोनों केक बना सकते हैं। तो दोनों केक मैं सिखाने वाली हूँ और दोनों काफ़ी स्वादिष्ट बनकर तैयार होते। तो यहाँ पे मैंने क्या किया है कि बादाम, पिस्ता, छोटी वाली इलायची और चेरी ले लिया है और इसे क्या कर लिया है, कट कर लिया है। तो यहाँ पे मैंने आधा लीटर दूध डाल दिया है पैन में और इसमें क्रश किया हुआ छोटी इलायची, बेरीज और ड्राई फ्रूट्स को कट करके डाल दिया है। एक चम्मच मैंने कस्टर्ड पाउडर डाला है वेनिला फ्लेवर का और पाँच से छः धागा केसर का डाला है। तो मैं केसर वाली केक बनाने वाली हूँ, तो इसी कारण से मैंने इसमें केसर धागा डाला है। तो इस तरह से आपको मिक्स कर देना है सभी चीज़ों को। इसमें कस्टर्ड है ना तो गुठलियाँ पड़ जाती हैं, तो काफ़ी बढ़िया से आपको इसे फिर आग पर मीडियम आंच पे लगातार चलाते हुए पकाइएगा। यहाँ पे मैंने केसर कलर का फूड कलर भी डाल दिया है ताकि और भी अच्छा हमारा केक में कलर आ जाए। और लगातार इसे चलाते रहिएगा वरना चिपक जाता है इसमें कस्टर्ड पाउडर डालने के कारण। और जब एक बॉयल आ जाए, जब खौलने लग जाए तो बंद कर दीजिएगा। और बंद करने के बाद आप चाहें तो इसे फ्रिज में ठंडा कर लें या फिर ऐसे भी नॉर्मल ठंडा कर लीजिएगा, लेकिन लगातार चलाते रहिएगा वरना ऊपर मलाई जम जाएगा। यहाँ पे मैंने मिक्सी जार में एक कप सूजी डाला है और इसे काफ़ी बढ़िया सा फाइन पाउडर तैयार कर लेना है। ये हमारा बिल्कुल ही फाइन पाउडर बनकर तैयार है। तो अब इसे करेंगे साइड। मैंने एक बड़ा बर्तन लिया है, इसमें लिया है आधा कप चीनी, मैंने डाला है मिश्री का पाउडर, ठीक है, और आधा कप दही डाला है। आधा कप चीनी का पाउडर और आधा कप दही, दोनों को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। काफ़ी बढ़िया से मिक्स कर लेना है। और इसमें अब डालेंगे आधा कप से कम, ठीक है, आधा कप से कम यानी कि वन बाई फोर डालेंगे रिफाइंड ऑयल। इसे रिफाइंड ऑयल में ही बनाएंगे, आप चाहें तो बटर में बना सकते हैं। इसमें मैंने एग नहीं डाला है। ये रिफाइंड ऑयल डालने से क्या होगा कि हमारा केक जो है वो बहुत ही सॉफ्ट बनेगा। रिफाइंड ऑयल आप कम से कम डालिएगा, ज़्यादा मत डालिएगा वरना आपका केक जो है वो ख़राब हो जाएगा, ऑयली ऑयली हो जाएगा। बिल्कुल ही कम डालना होता है। इसी कारण से मैं बता रही हूँ कि वन बाई फोर या तो फिर आपको अगर समझ में नहीं आ रहा है तो एक बड़े चम्मच से एक चम्मच या फिर दो चम्मच डाल लीजिएगा, उससे ज़्यादा मत डालिएगा। यहाँ पे अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है सभी चीज़ों को। उसके बाद सूजी का पाउडर बनाया हुआ डाल दिया है इसमें, जो हमने सूजी का पाउडर बनाया था उसे भी डालने के बाद काफ़ी बढ़िया से इसे मिक्स करेंगे। बहुत ही बढ़िया से मिक्स करना ज़रूरी हो जाता है, इसका लम्स हटाना होता है।
मैंने वीडियो में देखा था मैदा में बनाते हुए, पर मैं यहाँ पे सूजी में बना रही हूँ। और इसे अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद पाँच मिनट तक ढक कर छोड़ देंगे और पाँच मिनट के बाद फिर से इसके ऊपर से एक चाय छन्नी लेंगे मोटी जाली वाली। और इसके ऊपर से मैंने डाला है एक बड़ा चम्मच दूध पाउडर। मैंने दस रुपये का पैकेट ख़रीदा है दूध का पाउडर। ये एक बड़ा चम्मच से एक चम्मच है और इसमें मैंने डाल दिया है आधा कप मैदा। और इसमें मैंने डाला है पाँच ग्राम बेकिंग पाउडर। ये देखिए बेकिंग पाउडर है। तो मैं बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोडा का इस्तेमाल करूँगी। तो यहाँ पे बेकिंग पाउडर का मैंने इस्तेमाल किया है और ये रहा कैप। हर घरों में इस तरह से दवा का एक कैप रहता है, जिसे आप अगर कफ सिरप पीते हैं तो उसमें इस तरह का आपको कैप मिल जाएगा। तो उससे मैंने पाँच ग्राम ले लिया है baking soda, sorry baking powder. और अब मैं लूँगी बेकिंग सोडा यानी मीठा सोडा। तो मीठा सोडा मैं ढाई ग्राम लूँगी। तो ध्यान रखिए उसी कैप से मैंने पाँच ग्राम डाला है बेकिंग पाउडर और ढाई ग्राम डाला है बेकिंग सोडा और उसे भी छान लेंगे। तो इस चाय छन्नी में मैंने बेकिंग सोडा, बेकिंग पाउडर, दूध का पाउडर और मैदा डाला था और अच्छी तरह से छान लिया है। और अब इसमें मैं एक सिरप डालूँगी, वेनिला एसेंस है ये। मैं इसे दस एम एल डाल रही हूँ ताकि इससे हमारे केक में काफ़ी बढ़िया सा मार्केट जैसा खुशबू आ जाए। तो अगर आपके पास नहीं है तो कोई बात नहीं, आपके पास अगर है तो डाल लीजिए। और यहाँ पे आधा कप दूध मैंने डाला है और आधा कप दूध डालने के बाद काफ़ी बढ़िया से मिक्स कर लीजिएगा। काफ़ी बढ़िया से लम्स हटा लेना है और दूध का मात्रा ज़्यादा मत डालिएगा, इस तरह से चिपचिपा जैसा पेस्ट होना चाहिए। देखिए एकदम चिपचिपा जैसा है। अगर आप ज़्यादा गीला कर लीजिएगा तो आपका जो केक है वो बनने में काफ़ी टाइम लगेगा और सही बन भी नहीं पाएगा। तो इस तरह से हमारा बिल्कुल चिपचिपा सा, स्टिकी सा बैटर तैयार है। मैंने एक पॉट लिया है और इस पॉट में मैंने बटर लगा लिया है और इसके ऊपर फिर से दोबारा से बटर पेपर डाल दिया है और इस तरह से पेस्ट तैयार किया हुआ इसमें डालेंगे। इस तरह से टैप करेंगे ताकि अंदर का एयर निकल जाए। और मैंने यहाँ पे पहले से ही एक तवा जिस पर रोटी बनाते हैं उसे गर्म करने के लिए रख दिया था। काफ़ी बढ़िया से गर्म हो चुका है। इसके ऊपर से मैंने स्टैंड रख दिया है क्योंकि हमारा जो पॉट है बहुत ही पतला है। अगर मैं डायरेक्ट पैन के ऊपर रखूँगी पॉट तो हमारा जो केक है वो जल जाएगा। इस कारण से मैंने केक के ऊपर एक जाली रख दिया है, उसके ऊपर से मैंने डाल दिया है पॉट। ढक्कन लगाकर बहुत अच्छी तरीके से धीमी आंच पर इसे बनने देंगे। मेरा जो केक है वो बनने में बिल्कुल पचास मिनट लग गया है धीमी धीमी आंच पे।
तो इस तरह से आप चेक कर लीजिएगा। पचास मिनट के बाद मैंने स्टिक की सहायता से इस तरह से चेक किया तो ये बिल्कुल बढ़िया था, ये पक चुका था, स्टिक में बिल्कुल चिपक नहीं रहा था। अब इस तरह से हम पलटेंगे तो हमारा केक बिल्कुल ही रेडी हो जाएगा। तो देखिए इस तरह से आप पलट कर पॉट निकालिएगा, बहुत ही आसानी से ये निकल जाता है क्योंकि मैंने बटर लगा दिया था पहले भी पॉट में। तो देखिए मैंने स्टैंड रखा था फिर भी ऊपर से हल्का हल्का सा ये जल गया है, कलर अलग हो गया है, लेकिन फ्लेवर में कोई दिक्कत नहीं है। ये जला हुआ इससे टेस्ट नहीं आता है। ये हल्का फुल्का आप अवन में भी बनाइएगा तो इस तरह से हो जाता है, तो इससे कोई भी दिक्कत नहीं है। आप इस तरह से आप हटा लीजिएगा काट कर। और इसके ऊपर जो बटर पेपर मैंने जो डाला था वो भी मैंने हटा दिया है। देखिए मैंने बहुत ही बढ़िया से काट कर हटा दिया है। अब साइड से भी इसे हटा लेंगे। मैंने इसे सूजी में बनाया है तो थोड़ा इसे कहेंगे भुरभुरा सा बन जाता है। अगर आप मैदा में बनाइएगा तो वो थोड़ा सा लूज जैसा बनता है। मैंने इसे हेल्दी रूप में बनाने का कोशिश किया है और सच में वाकई में बहुत ही बढ़िया सा ये बनकर तैयार हुआ है। आप भी अपने घरों में ज़रूर बनाइएगा। और अब एक स्टिक लेंगे और स्टिक की सहायता से, जैसे टूथपिक मैंने लिया है और काफ़ी बढ़िया से इसमें होल करेंगे इस तरह से, ताकि इसके ऊपर जब हम केसर का दूध डालें तो काफ़ी बढ़िया से अंदर चला जाए, एब्जॉर्ब हो जाए। और मैंने इसे साइड से भी कट कर दिया है। अगर आप नहीं चाहते हैं तो कोई बात नहीं, नहीं भी कट कर सकते हैं। मैंने सोचा इसे साइड से कट कर देती हूँ तो काफ़ी गोल सा हो जाएगा, क्योंकि ये पॉट का शेप ले लिया है तो हल्का सा स्लोपी जैसा था। तो चलिए हमारा बहुत ही अच्छा से गोल मैंने काट लिया है। और अब इसके ऊपर से जो हमने दूध केसर वाली तैयार की थी ना, इसके ऊपर से रख देंगे और काफ़ी बढ़िया से कोट कर देंगे। आप इसे तुरंत भी खा सकते हैं, लेकिन तीन घंटे बाद अगर आप इसे खाते हैं तो और भी ज़्यादा जूसी बनकर ये तैयार हो जाता है। जब आप इसे अपने घरों में बनाकर खाएंगे ना तो काफ़ी आपको पसंद आएगा। बहुत ही टेस्टी सा ये बनकर तैयार होता है। तो यहाँ पे मैंने कुछ गुलाब की पंखुड़ियों से सजा दिया है। तो वायरल केक है ये इंस्टाग्राम का, मैंने सोचा मैं भी बनाकर देखती हूँ, काफ़ी बढ़िया सा ये बनकर तैयार हुआ है। तो चलिए अब मैं आपको कट करके दिखाती हूँ। तो देखिए कितना सॉफ्ट है ये, बिल्कुल ही आसानी से ये कट जाता है।
तो सोचिए कि अगर मैदा में बनाया जाए तो कितना सॉफ्ट बनकर तैयार होगा, पर मैंने सूजी में ही बनाया है और मैं सजेस्ट करूँगी कि आप भी सूजी में ही बनाइएगा, ठीक है? सूजी में ही बहुत बढ़िया ये बनकर तैयार होता है। तो इस तरह से आप भी अपने घरों में बनाइए और देखिए। और अब मैं दूसरा तरीका बताती हूँ कि अगर आपको इस तरह से झंझट नहीं लेना है, क्योंकि बनाना तो बहुत ही आसान है, लेकिन पकने में काफ़ी टाइम लग जाता है मतलब 40 से 45 मिनट लग जाता है, हो सकता है आपको ज़्यादा भी समय लग जाए। तो अगर आप इतना इंतज़ार नहीं करना चाहते हैं तो एक मैं सिंपल तरीका बताती हूँ। आप मार्केट से ब्रेड लाइए और दूध को इसी तरह से तैयार कर लीजिएगा और उसी दूध को ब्रेड के ऊपर डाल दीजिए, आपका इंस्टेंट केक तैयार हो जाएगा। Thank you so much.